इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपका टच बराबर नहीं हो रहा है, बहुत धीरे धीरे आपके iPhone में टच हो रहा है, टच से रिलेटेड आपको प्रॉब्लम आ रही है, जैसा आप टच करना चाह रहे हैं स्क्रीन टच उस तरीके से नहीं हो रहा है, तो इस सेटिंग्स को हम आ, कैसे बंद करें। ये ज़्यादातर प्रॉब्लम नहीं होती है, ये एक फ़ोन की सेटिंग्स होती है जो आप इनेबल कर देते हैं, जिसकी वजह से टच में प्रॉब्लम आती है। तो तीन बार आप पावर बटन को एक साथ दबाएं तो टच अकोमोडेशन बंद कर सकते हैं आप, वन टू थ्री। तो देखिए टच अकोमोडेशन डिसेबल कर दिया मैंने। अब मैं बहुत ही आसानी से यहाँ पर टच कर पाऊँगा, जितना जल्दी जल्दी टच करना चाहे मैं टच कर सकता हूँ। और अगर आप बंद करना चाहते हैं मैनुअली तो आप सेटिंग्स में जाकर, एक्सेसिबिलिटी में जाकर, टच में जाकर, यहाँ पर टच अकोमोडेशन है, ये ऑन होगा, तो बस आपको इसे ऑफ कर देना है। बेसिकली यहाँ पर आप टच की ड्यूरेशन बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं, ये सब सेटिंग्स होती है। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो Techsore को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।